नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका paisanomics चैनल के ऊपर। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे Zerodha Kite एप्लीकेशन में आप chart की सेटिंग किस तरीके से कर सकते हैं और chart किस तरीके से आपको देखना होता है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, हमने यहाँ पे Zerodha का एप्लीकेशन ओपन किया है। अब दो प्रकार के chart आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। एक तो होता है chart आईक्यू और दूसरा होता है ट्रेडिंग व्यू। दोनों chart किस तरीके से देखने हैं वो हम देख लेंगे, सेटिंग्स कैसे करने हैं वो भी देख लेंगे। अगर आपको chart की सेटिंग करनी है तो सबसे पहले आपको प्रोफाइल में जाना होगा। जैसे ही आप प्रोफाइल में जाते हो तो आपको सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स में जैसे ही आप जाते हो तो chart वाले सेक्शन में आपको यहाँ पे chart आईक्यू और ट्रेडिंग व्यू ये दोनों ऑप्शन दिखाई देते हैं। दोनों में से कोई भी ऑप्शन आप सिलेक्ट कर सकते हो। मैं प्रेफर करता हूँ ट्रेडिंग व्यू के लिए, इसलिए मैं ट्रेडिंग व्यू के साथ जाना चाहूँगा। लेकिन मैं आपको दोनों चीज़ें, दोनों chart किस तरीके से यहाँ पे आपको एनालिसिस कर सकते हैं आप, सारी सेटिंग्स यहाँ पे बताऊंगा। पहले chart आईक्यू सिलेक्टेड है तो chart आईक्यू का देख लेते हैं। तो पीछे आएंगे और वॉच लिस्ट में जाएंगे और कोई भी chart यहाँ पे आप देख सकते हो। स्टॉक के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको व्यू chart का ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अभी जो हम chart यहाँ पे देख रहे हैं वो chart आईक्यू का chart है। chart आईक्यू का chart कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें पता चलेगी, जैसे कि आप chart के ऊपर ही यहाँ पे बाय और सेल का सिग्नल आपको मिल जाता है। अगर एनालिसिस करके आप बाय करना चाहते हो तो बाय के ऊपर क्लिक कर सकते हो, सेल करना चाहते हो तो सेल के ऊपर क्लिक कर सकते हो। तो ये बहुत बढ़िया चीज़ है, आपको फिर से पीछे जाके फिर से स्टॉक में बाइंग और सेलिंग करनी नहीं पड़ती, chart को देख के ही सारी चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हो। दूसरी चीज़ यहाँ पे क्या-क्या है, सबसे पहले तो यहाँ पे आपको जानना होगा कि ये एक्स एक्सिस होता है, ये वाई एक्सिस होता है। एक्स एक्सिस पे टाइम होता है, टाइम पीरियड होता है, और वाई एक्सिस पे प्राइस होता है chart का। ये तो बेसिक है, सबको पता है chart किस तरीके से रीड करना है। अब ये जो कैंडल्स हमारी लगी हुई है ये नॉर्मल कैंडल्स है। अगर आपको कैंडल्स चेंज करनी है, किसी तरह की अलग तरीके से कैंडल आपको देखनी है, हाइकेनिशी हो गई या फिर बार कैंडल देखनी है, आपको लाइन chart देखना है, तो आपको इस ऑप्शन में जाना होगा जहाँ पे कैंडल लिखा हुआ है। और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। कैंडल्स मिल जाते हैं, bars candle, colour, colour bar, line हो गया, वर्टेक्स लाइन हो गया, स्टेप हो गया, माउंटेन हो गया, डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। मैं प्रेफर करता हूँ कैंडल स्टिक के लिए, तो यहाँ पे मैंने कैंडल स्टिक सिलेक्ट कर दिया है। वैसे आप अगर चेंज करना चाहो तो चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे बार सेलेक्ट करूँगा तो इस तरीके के बार आपको chart के ऊपर दिखाई देंगे, और आप यहाँ पे अगर माउंटेन रखना चाहते हो तो इस तरीके का माउंटेन आपको दिखाई देता है। आप हाइकेनिशी रखना चाहते हो तो हाइकेनिशी कैंडल इस तरीके से आपको chart के ऊपर देखने के लिए मिल जाएंगे। फिलहाल तो हम कैंडल रखेंगे क्योंकि मैं इसको ही प्रेफर करता हूँ। उसके बाद वाला ऑप्शन है यहाँ पे टाइम फ्रेम का। पाँच मिनट का टाइम फ्रेम अभी यहाँ पे ओपन है। आप एक मिनट से लेके एक मिनट से लेके कस्टम कितना भी टाइम फ्रेम आपको लगाना है तो यहाँ पे लगा सकते हो। वन मंथ है, वन वीक है, वन डे है, four hours, three hours, two hours, one hours, thirty minute, fifteen minute, जो भी टाइम फ्रेम के ऊपर आप एनालिसिस करना चाहते हो वो टाइम फ्रेम आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे मुझे 15 मिनट के ऊपर एनालिसिस करना है तो ये 15 मिनट का chart मेरे सामने ओपन हो गया है। और यहाँ पे एक और चीज़ है, नीचे आप बॉटम में देखोगे तो आप डायरेक्टली डेली chart के ऊपर, डायरेक्टली फाइव डेज के chart के ऊपर, डायरेक्टली मंथली chart के ऊपर, डायरेक्टली वन ईयर के chart के ऊपर जा सकते हैं। किस तरीके से करना है, इसको अगर क्लिक करोगे तो आपके सामने पाँच दिन का पूरा डेटा ओपन हो जाएगा। वन मंथ के ऊपर क्लिक करोगे तो पूरा एक महीने का डेटा यहाँ पे ओपन हो जाएगा और वन ईयर पे क्लिक करोगे तो पूरा एक साल का डेटा पूरे स्क्रीन पे आपको दिखाई देगा। ये मोबाइल के ऊपर मैं दिखा रहा हूँ आपको, तो आपको आसानी होगी सारी चीज़ें देखने में। तो वन डे हम सिलेक्ट करते हैं, पाँच मिनट का chart ही रहने देते हैं। दूसरा ऑप्शन देखते हैं क्या है। अब ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है ये आँख की तरह है, ये आपका जो सेव व्यू करने के लिए है। ये जो पूरा व्यू आप देख रहे हो इसको आपको अगर सेव करना है तो सेव व्यू के ऊपर आपको क्लिक करना है। बेसिकली टेम्पलेट सेव करने के लिए ये सारी चीज़ें हैं और ये व्यू आप नाम कुछ भी देके यहाँ पे सेव कर सकते हैं, फिलहाल तो हम नहीं करेंगे। उसके बाद वाला ऑप्शन होता है इंडिकेटर्स का, एफएक्स जहाँ पे लिखा है इसके ऊपर आप क्लिक करते हो तो दुनिया भर के यहाँ पे आपको इंडिकेटर्स मिल जाएंगे, लेकिन सारे इंडिकेटर्स नहीं लगाने हैं, आपको जो पसंद है, आपकी जैसी स्ट्रैटेजी है उस हिसाब से आप यहाँ पे इंडिकेटर लगा देते हो। डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन आपको मिल जाता है इंडिकेटर्स के। जैसे मुझे यहाँ पे इंडिकेटर चाहिए मूविंग एवरेज का या फिर एमएसीडी का, तो यहाँ पे मैं एमएसीडी सिलेक्ट करता हूँ। एमएसीडी सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे नीचे एमएसीडी का जो इंडिकेटर है वो chart के ऊपर लग जाता है। जो भी एनालिसिस आप करना चाहते हैं इससे कर सकते हो और इसकी मदद से आप ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो। अगर आपको इस पर्टिकुलर इंडिकेटर के सेटिंग्स चेंज करने हैं तो आपको सिंपली फिर से एक बार इंडिकेटर के सेक्शन में जाना होगा और यहाँ पे करंट स्टडीज़ लिखा हुआ है, इस करंट स्टडीज़ में जाके मान लीजिए सुपर ट्रेंड इंडिकेटर लगा है, उसके सेटिंग्स मुझे चेंज करने हैं तो यहाँ पे मैं सेटिंग्स चेंज कर लूँगा। मुझे यहाँ पे सेटिंग्स रखने हैं 14 और 4, तो ये सेटिंग्स मैंने चेंज कर दिए, डन कर दिया, तो ये सेटिंग्स मेरे सामने चेंज हो गए हैं। तो इंडिकेटर के सेटिंग चेंज करने के लिए आपको यहीं से जाना होता है, बाकी कोई दूसरी यहाँ पे जगह नहीं है। क्लियर करना चाहते हो तो क्लियर कर सकते हो, जैसे मैंने क्लियर और कर दिया तो सारे इंडिकेटर्स chart के ऊपर से यहाँ पे गायब हो गए हैं। फिर से लगाना चाहते हो तो सेम प्रोसीजर फॉलो करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक और ये क्लाउड जैसा सिंबल दिखाई देता है, ये आपका जो प्रेफरेंस है, आप जो भी इंडिकेटर लगाते हो chart के ऊपर वो आपको अगर सेव करना है तो सेम आपको यहाँ पे सेव करना होता है और ये आपका जो प्रेफरेंस है वो सेव हो गया है, सक्सेसफुली का मैसेज भी यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। तो ये जब भी आप ये स्टॉक के ऊपर आओगे तो ये प्रेफरेंस आपका ओपन हो जाएगा। एक और चीज़ यहाँ पे है सेटिंग्स। अब ये सेटिंग्स में क्या चीज़ है, सेटिंग्स में अगर जाओगे तो आप यहाँ पे रेंज सिलेक्ट कर सकते हो, वाई एक्सिस का प्रेफरेंस सिलेक्ट कर सकते हो, इन्वर्ट या फिर डे नाइट थीम सिलेक्ट कर सकते हो। इतना कोई बड़ी बात नहीं है ये, ये सारी चीज़ें हम बाद में भी कर सकते हैं और नहीं करोगे तो भी कोई पहाड़ नहीं टूटने वाला। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि ये जो तीन डॉट यहाँ पे दिए गए हैं, ये क्या काम करते हैं। तो इसके ऊपर अगर आप क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पे कुछ चार ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे पहला ऑप्शन है, यहाँ पे एडिट का ऑप्शन है, दूसरा ऑप्शन यहाँ पे इन्फो का है और तीसरा ऑप्शन अगर आप देखोगे तो टेबल पूरा आपके सामने आ जाता है। मतलब यहाँ पे हाई लो कब मारा था स्टॉक ने आज के दिन का, वो पूरा डेटा आ जाता है। मतलब नौ बज के पूरा डेटा है, आज का ही नहीं, बहुत पुराना भी डेटा यहाँ पे आप देख सकते हो और कॉपी करके ये और कॉलम भी ऐड कर सकते हो, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। इन्फॉर्मेशन आप देखोगे तो पूरे स्टॉक का आज के दिन का डेटा दिखाई देगा, ओपन कब हुआ था, क्लोज कब हुआ था, हाई कब हुआ था, वॉल्यूम कितना है, ये सारी चीज़ें आपको पता चलती है। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट यहाँ पे है ये स्टडीज़। ये जो एडिट टूल है, सिलेक्ट टूल है, यहाँ पे आप सिलेक्शन करके अगर आपको chart के ऊपर कोई ड्राइंग करनी है, कोई लाइन खींचनी है, कुछ चेक करना है, कोई चैनल लेना है या फिर क्रॉस लाइन करनी है, इलियट वेव देखनी है, तो ये सारा जो मामला है वो इस सिलेक्ट टूल में आपको दिखाई देगा। जैसे ही आप ऊपर नीचे करोगे, जैसे आपको यहाँ पे Fibonacci zone, time zone, retracement, projection, Fibonacci fan लगाना है या फिर फोकस करना है, ज्ञान फैन लगाना है, तो ये सारी चीज़ें आप इस टूल की मदद से कर सकते हो। आपको अगर लाइन खींचनी है, यानी कि आपको हॉरिजॉन्टल लाइन या ट्रेंड लाइन खींचनी है, तो इसकी मदद से आप इस तरीके से ये लाइन वगैरह खींच सकते हो। ये आपकी लाइन आ गई है और इसके बाद आप यहाँ पे कलर भी सिलेक्ट कर सकते हो, जो भी कलर आपको देना है वो सिलेक्ट कर सकते हो। ये थोड़ा डॉटेड लाइन चाहिए, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हो। तो इसकी मदद से आप पूरे टूल्स को इस्तेमाल कर सकते हो और इसकी मदद से आप chart का एनालिसिस कर सकते हो और आपके हिसाब से chart जो है वो यहाँ पे एनालिसिस करके आप देख सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आप chart के ऊपर कर सकते हैं। ये तो हो गया chart आईक्यू जो है उसका पूरा डिटेल जानकारी। अब हम आते हैं ट्रेडिंग व्यू के ऊपर क्या अलग सीन है। इसको हम क्लोज करेंगे, फिर से हम सेटिंग्स में जाएंगे और यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे trading view. Trading view select करने के बाद आपको फिर से वॉच लिस्ट में आना है, थोड़ा सा रिफ्रेश करना है और रिफ्रेश करने के बाद हम देखेंगे आईसीआईसीआई बैंक का chart. अब यहाँ पे आप देख रहे हो chart जो है वो पूरा चेंज होता हुआ नजर आएगा। पूरा का पूरा chart यहाँ पे चेंज हो गया है। डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे जो टेम्पलेट है आ गए हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इन्फॉर्मेशन का पार्ट है वो यहाँ पे chart के ऊपर आपको दिखाई दे रहा है। जो हमने ट्रेडिंग chart आईक्यू पे देखा था वो ओपन करके किया था, तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। टाइम फ्रेम सेम, यहाँ पे आप टाइम फ्रेम सिलेक्ट कर सकते हो। ये इस प्रकार ये टाइम फ्रेम है। यहाँ पे कस्टम आपको टाइम फ्रेम नहीं मिलेगा, वन मंथ तक यहाँ पे आप chart देख सकते हो और जो टाइम फ्रेम आपको पसंद है उसके ऊपर एनालिसिस कर सकते हो। बाकी यहाँ पे जो है वो सारी चीज़ें सेम है। डेट रेंज यहाँ पे सेम चेंज कर सकते हो। ये जो एक्स एक्सिस है वो ये वाई एक्सिस है, लेकिन यहाँ पे आपको डेट रेंज अगर सिलेक्ट करनी है तो यहाँ पे डेट रेंज आप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे सिलेक्ट करना है, पाँच साल का chart देखना है, एक दिन का देखना है या फिर या कस्टम करना है, तो यहाँ पे कस्टम का ऑप्शन आपको मिल जाता है, वो चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हो। उसके बाद अगर यहाँ पे आपको परसेंटेज दिखाने हैं तो ये परसेंटेज में आ गया, ये वाई एक्सिस जो है पूरा परसेंटेज में आ गया, प्राइस जो है, और इसको हटा देंगे तो प्राइस पूरा आ जाएगा। लॉग आपको सिलेक्ट करना है, ऑटो करना है, मैनुअल करना है, ये सारी चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड होती है। और उसके बाद आता है ये कैंडल वाला मार्क। कैंडल स्टिक अगर देखोगे तो हमने चार्ट आईक्यू पे देखा था कि दुनिया भर के यहाँ पे कैंडल के पैटर्न, चार्ट के पैटर्न आपके सामने ओपन हो गए थे। यहाँ पे लिमिटेड है, bar candle, candle, hollow candle, Heikin Ashi line, area, base line, Renko, line break, Kagi और point and figure. Limited access है, लिमिटेड यहाँ पे chart ऑप्शन है, लेकिन बहुत सारे लोग इसमें से सिर्फ कैंडल ही यूज़ करते हैं, तो हम भी यहाँ पे कैंडल ही सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे एफएक्स आया था इंडिकेटर के लिए, यहाँ पूरा इंडिकेटर लिख के आ रहा है, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। इंडिकेटर के ऊपर अगर क्लिक करोगे तो सेम दुनिया भर के इंडिकेटर आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, और जो भी इंडिकेटर आप लगाना चाहते हैं, जैसे मैंने मूविंग एवरेज लगा दिया है तो इसको सिलेक्ट करके बाद बाजू में हटाना होगा। और जो सेटिंग्स आपको करनी होती है वो chart के ऊपर ही यहाँ पे करने के लिए मिल जाती है। जो हमने थोड़ी देर पहले देखा था कि हमें फिर से वो इंडिकेटर सेक्शन में जाना पड़ता है और वहाँ पे सेटिंग चेंज करनी पड़ती है, वहाँ यहाँ पे ऐसा नहीं करना पड़ता। यहाँ पे ये जो सेटिंग का बटन दिया गया है इसके ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो जो भी इनपुट्स है आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। जैसे मुझे दस दिन का चाहिए तो दस दिन कर दिया मैंने, तो ये इंडिकेटर चेंज हो गया है। डिलीट करना है तो सिंपली यहीं से डिलीट कर सकते हो, इंडिकेटर में जाके फिर से डिलीट करने की ज़रूरत नहीं है। और एक चीज़ यहाँ पे टेम्पलेट, अगर ये पर्टिकुलर टेम्पलेट मुझे सेव करना है तो यहाँ पे सिर्फ मुझे सेव टेम्पलेट करना होगा, उसका नाम देना होगा और यहाँ पे मैं सेव कर सकता हूँ। ये जो है ये डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट सेव सक्सेसफुली का बटन है, और अगर डिलीट करना चाहते हो तो डिलीट भी कर सकते हो। इसको स्क्रॉल करोगे तो ये क्लाउड में सेव भी कर सकते हो। यहाँ पे आपने कोई एनालिसिस किया है, मान लीजिएगा यहाँ पे ट्रेंड लाइन वगैरह खींची है, तो इस तरीके से आप क्या करोगे, इससे सेव करना चाहते हो तो नाम देके सेव भी कर सकते हो। और इसका अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ये फोटो का भी ऑप्शन यहाँ पे दिया है। आप किसी को भेजना चाहते हो कि भाई मैंने एनालिसिस किया है, ठीक ठीक है कि नहीं बता दो, तो ये स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हो। और सेटिंग्स में अगर आप जाओगे तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। कैंडल का कलर चेंज करना हो, स्केल चेंज करना हो, बैकग्राउंड चेंज करना हो, टाइम जोन चेंज करना हो, तो ये सारे ऑप्शन आपको सेटिंग्स में दिखाई देते हैं। तो इसमें थोड़े फीचर्स अच्छे हैं, इसकी वजह से मैं ट्रेडिंग भी यूज़ करता हूँ। और भी एक फीचर है यहाँ पे, जैसे मैंने बताया बाय सेल का ऑप्शन तो आपको यहाँ पे मिल ही जाता है, तो कोई यहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो मुझे सबसे आसान तरीका लगता है वो है एनालिसिस का। ये जो छोटा एरो यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसको अगर आप क्लिक करते हो तो ये टूल बार हमारे सामने ओपन होता है। तो ट्रेंड लाइन के लिए बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे मिल गए हमें, info line, triangle, horizontal, horizontal vertical line, cross line, ये सारे ऑप्शन आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो और यूज़ करना भी बहुत आसान है। जैसे कि मुझे यहाँ पे ट्रेंड लाइन खींचनी है तो इस तरीके से मैं ये ट्रेंड लाइन खींच सकता हूँ, और इसको डिलीट अगर करना है तो यहाँ से डिलीट करने का ऑप्शन है, और इसके सारी चीज़ें चेंज करनी है तो यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है।
उसके बाद आपको कुछ लिखना है तो ब्रश यहाँ पे, रेक्टेंगल लगाना है तो रेक्टेंगल है, बहुत सारे ऑप्शन ज़्यादा मिल जाते हैं यहाँ पे। अगर लिखना है तो टेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाता है, एरो का ऑप्शन मिल जाता है। और ये जो पैटर्न्स आपको लगाने होते हैं, जैसे कि X A B C D pattern हो गया या फिर हेड एंड शोल्डर पैटर्न हो गया, इम्पल्स इलियट वेव लगानी है, तो ये आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं जिसकी मदद से आप डायरेक्टली पैटर्न लगा सकते हो किसी भी chart के ऊपर। लॉन्ग पोजीशन, शॉर्ट पोजीशन आपको देखनी है तो ये आप यूज़ कर सकते हो। डेट रेंज, प्राइस रेंज आपको सिलेक्ट करनी है तो इसको यूज़ कर सकते हो। तो बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। पूरा अगर डिलीट करना है आपको यहाँ पे सारे ड्राइंग डिलीट करने के लिए भी एक बटन मिल जाता है, सारे इंडिकेटर डिलीट करने के लिए या दोनों चीज़ें डिलीट करनी है तो एक बटन पे सारी चीज़ें आपकी हो जाती है। हाइड करना है कोई chart तो हाइड भी कर सकते हो, नहीं करना है तो नहीं भी कर सकते हो, ऐसा कोई यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आता है। तो बहुत सारे ऑप्शन ट्रेडिंग व्यू में मिल जाते हैं, लेकिन एक जो चीज़ है जो मैं आपको बताना चाहूँगा ट्रेडिंग व्यू और चार्ट आईक्यू में अलग है, वो है ट्रेड ऑन chart. अगर आप यहाँ पे ऑर्डर लगा के ये ड्रैग करके ट्रेड करना चाहते हो तो आप चार्ट आईक्यू यूज़ कर सकते हो, जो कि Zerodha का नया फीचर है, जिसके ऊपर मैं अलग से वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। अगर बना अगर आपको चाहिए वो वीडियो तो कमेंट में मुझे बता देना कि मुझे वो वीडियो चाहिए, मैं तुरंत आपके सामने वो वीडियो लेके आऊँगा कि किस तरीके से आप chart के ऊपर ड्रैग करके प्राइस चेंज कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो, आपको किसी अलग टैब के ऊपर नहीं जाने की ज़रूरत है। तो अगर चाहिए तो कमेंट में बता देना, वो वीडियो मैं बहुत जल्दी आपके लिए बना दूंगा। सो बेसिकली ये यही chart सेटिंग है जो Zerodha में होती है। तो दो प्रकार के chart आप यूज़ कर सकते हो, तो चार्ट आईक्यू, दूसरा तो ट्रेडिंग व्यू, दोनों में से आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। आपकी जो पसंद है मुझे वो कमेंट में बता देना, आप चार्ट आईक्यू यूज़ करना चाहते हो या फिर ट्रेडिंग व्यू यूज़ करना चाहते हो, ताकि मुझे भी पता चले कि हमारे व्यूअर्स कौन से प्रकार के chart जो है वो यूज़ करते हैं। बाकी इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, काम का लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आपके कोई भी डाउट्स है तो कमेंट में आप पूछ सकते हो। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलना। धन्यवाद।